कलीसिया के इतिहास में जॉर्ज मुल्लर एक ऐसा नाम है जिसने कलीसिया को हर बात के लिए प्रभु पर निर्भर होना सिखाया और विश्वास से भरे जीवन का एक नमूना दिखाया है। जॉर्ज मुल्लर का जन्म 27 सितंबर 1805 को जर्मनी में हुआ। भले ही वह मसीह परिवार में पैदा हुए थे, परंतु बचपन से ही वह काफ़ी शरारत करने वाले और गलत संगति में रहने वाले थे। यहाँ तक कि उनको एक बार तीन हफ्तों के लिए जेल में भी रखा गया था। परंतु जब वह हैले यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करने के लिए गए, वहाँ पर उनका जीवन पूर्ण रूप से परिवर्तित हुआ और उन्होंने प्रभु के लिए जीने का निर्णय लिया। उनकी हमेशा से ही यहूदियों के मध्य में यीशु के विषय में बताने की इच्छा रहती थी, जिसके कारण 1829 में वह इंग्लैंड आए और कुछ वर्षों के बाद वह ब्रिस्टल नाम के शहर में रहकर सेवा करने लगे। यहाँ पर एक ही वर्ष में 109 लोगों ने यीशु को अपना व्यक्तिगत उद्धारकर्ता करके उनके सेवा के द्वारा ग्रहण भी किया था। 1832 के दौरान कॉलरा महामारी ने बहुत लोगों को बेघर किया था, जिससे बहुत सारे बच्चों को कोई सहारा और भविष्य की आशा दिखाई नहीं दे रही थी। छोटे-छोटे बच्चे कचरा उठाकर अपना गुजारा करते थे और रास्तों पर अपनी ज़िंदगी काट रहे थे। उन दिनों में जॉर्ज मुल्लर के मन में बच्चों के लिए Children Home बनाने का विचार आया और उन्होंने इसके लिए अपनी पत्नी के साथ मिलकर बहुत प्रार्थना भी करने लगे और प्रभु ने उनके प्रार्थना का उत्तर दिया और 1836 में लड़कियों के लिए एक Hostel तैयार किया गया, जहां पर 30 लड़कियों की देखभाल और पढ़ाई का विशेष ध्यान रखा जा रहा था। और उसी वर्ष के नवंबर महीने में एक और Children Home खोला गया और कुछ महीनों के बाद में लड़कों के लिए भी विशेष Hostel खोला गया। यह तीनों Children Home ब्रिस्टल के शहर में स्थित थे और सिर्फ और सिर्फ प्रार्थना के दम पर और विश्वास के दम पर चल रहे थे। Children Home बनने के बाद दो सालों तक सब कुछ ठीक रहा और उनको कभी भी आर्थिक तंगी महसूस नहीं हुई, परंतु दो सालों के बाद उन्हें बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा। परंतु जॉर्ज मुल्लर और उनकी पत्नी ने निर्णय लिया कि वह प्रभु को छोड़ किसी भी मनुष्य के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे। बहुत बार उनके सारे पैसे ख़त्म हो चुके थे, परंतु अंतिम पलों में प्रभु ने उनकी सहायता भी की। मैं आपको एक विशेष घटना बताना चाहूँगा।
एक बार सुबह के नाश्ते के समय में बच्चों को खिलाने के लिए उनके Hostel में कुछ भी नहीं बचा था, परंतु जॉर्ज मुल्लर ने विश्वास के साथ प्रार्थना की और कहा, हे प्रभु, हम आपको धन्यवाद देते हैं क्योंकि आपने नाश्ते का प्रबंध कर दिया है। और अचानक एक मनुष्य Hostel आते हैं जिसके गाड़ी में बहुत सारे ब्रेड्स रखे होते हैं और वह बच्चों में वो ब्रेड्स को बांट भी देते हैं। और उसके तुरंत बाद एक व्यक्ति दूध से भरे बर्तनों को भी लेकर आते हैं और दोनों भी बच्चों में वह सामान को बांटते हैं। दोनों भी यह गवाही देते हैं कि पिछले रात को प्रभु ने हमें बताया कि यह सामग्री आपके Hostel तक पहुंचाए। इस तरह के चमत्कार उनके जीवन काल के दौरान बहुत बार हुए। ऐसा कहा जाता है कि तीस हजार बार जॉर्ज मुल्लर के प्रार्थना का उत्तर उसी दिन मिल गया था। लगभग 1870 के दौरान जॉर्ज मुल्लर लगभग पाँच Children Homes चला रहे थे, जहां पर 2050 बच्चों को उत्तम शिक्षा और सुंदर जिंदगी भी दी जा रही थी। और इन सारे बच्चों का खर्चा सिर्फ और सिर्फ प्रार्थना के माध्यम से पूरा होता था। जॉर्ज मुल्लर हमेशा से ही सुसमाचार को फैलाने के प्रति बोझ रखते थे। जब वह सत्तर साल के थे, उन्होंने विविध देशों की यात्रा की और लगभग 40 लाख ट्रैक्ट्स बांटे और एक सौ उननबे missionaries को आर्थिक रूप से मदद भी करने लगे। और साथ ही में 100 स्कूल्स को उन्होंने स्पॉन्सर किया, जहां पर करीबन 9000 विद्यार्थी पढ़ाई करते थे और हज़ारों की संख्या में उन्होंने बाइबल भी स्पॉन्सर किए। इतना ही नहीं, फेमस missionary हडसन टेलर को भी वह आर्थिक रूप से मदद करते थे। उनके पूर्ण जीवन काल में उन्होंने लगभग दस हज़ार चौबीस बच्चों को एक नया जीवन और उज्जवल भविष्य दिया, जिनमें से बहुत सारे बच्चे आगे चलकर सेवक बने और सुसमाचार को फैलाते हुए चले गए। जीवन भर प्रभु की सेवा करने के बाद 10 मार्च अठारह सौ अट्ठानवे को उनकी मृत्यु हुई। भले ही आज वह हमारे मध्य में नहीं है, परंतु उनका जीवन आज भी हमें एक अद्भुत विश्वास से जीना सिखाता है। जॉर्ज मुल्लर के जीवन से हमको सीखने को मिलता है कि अगर हम प्रभु पर पूर्ण रीति से विश्वास करते हुए निर्भर रहेंगे तो प्रभु हमारे योजनाओं को और हमारे इच्छाओं को निश्चय पूरा करेंगे। यह वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसको ज़रूर शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले दिनों में और भी missionary stories हम आप तक पहुंचा सके। प्रभु आप सभी को आशीष दे। आमीन।